मैं कुछ किताब पढ़ा हूँ भगवान बिरसा मुंडा का बारे में। अधिकांश किताब में लिखा हुआ है, जंगल का अधिकार के लिए, जमीन का अधिकार के लिए BirsaMunda ब्रिटिश का खिलाफ में, जमींदार का खिलाफ में संग्राम छेड़ दिए। लेकिन जनजाति का जो स्वभाव है वो अधिकार को कभी नहीं मांगता है, अधिकार डिमांड नहीं करता है। और BirsaMunda का जो जंगल के लिए जो संग्राम किए हैं, जमीन के जो लिए जो संग्राम किए हैं, अधिकार के लिए संग्राम नहीं किए, क्योंकि जंगल जनजाति समाज का माँ है, उसका लाइफ वहाँ से ही वो इकट्ठी कर रहे थे और अपना मिट्टी को अपना माँ मानते हैं। कोई बेटा माता का ऊपर अधिकार नहीं करता है, उसका कर्तव्य सोचता है, उसको अपना समर्पित, संपूर्ण रूप से समर्पित होता है। इसी आधार से BirsaMunda ब्रिटिश का खिलाफ और जमींदार का खिलाफ जो युद्ध किए हैं, ये अधिकार का नाते नहीं है, एक संतान का नाते अपना माता को वो ब्रिटिश से, जमींदार से बंधन मुक्त करने के लिए ये किए हैं। इसी कारण से तो देश भर में जहाँ जहाँ पर भी जनजाति समाज का जो बलिदान हुआ, ये भाव का कारण से बलिदान हुआ। अधिकार का भाव से कोई बलिदान नहीं देता है। जो कर्तव्य समर्पण भाव होता है वहीं पर बलिदान होता है। और BirsaMunda का बलिदान भी वही भाव का आधार से हुआ है। समाज के लिए समर्पित होना और अपना प्रकृति के, अपना जंगल के लिए समर्पित होना, जल के लिए समर्पित होना, जमीन के लिए समर्पित होना।